सबी को मेरा नमस्कार बहुत दिनों से मैं Emotional Intelligence पर आप से बात करना चाह रही थी मैंने सोचा कि Emotional Intelligence को शुरू करने से पहले हम एक बार Emotions समझ लें तो ये वीडियो exclusively for understanding emotions and then हम Emotional Intelligence शुरू करेंगे तो शुरू करते हैं Emotions से Emotions क्या है What do you understand by emotion Emotion is a complex experience of consciousness, sensation and behavior reflecting the personal significance of a thing, event or state of affairs ये definition Encyclopedia Britannica से कोट की गई है मतलब इतने में कौन-कौन से हमको शब्द समझने वाले हैं Complex मतलब आसान चीज नहीं है Experience मतलब अनुभव है Consciousness का मतलब पेतना का यानि की चेतन स्वरूप में हम Emotions को Experience करते हैं Sensation कोई sensation मिलती है हमको हम behavior reflect करते हैं Personal significance of a thing event or state of affairs किसी वस्तु के लिए किसी घटना के लिए या कुछ घटित हो गया हो उन सब के परिप्रेक्ष में जो हम sensation या behavior या consciousness का experience reflect करते हैं वो सब कुछ क्या आजाता है emotion या हमारे some way ये definition तो Britannica से लिए गई है फिर Miriam Webster dictionary कैसे define कर रही है इसको एक conscious देखिए consciousness यहां भी है conscious यहां भी है जैसे हमको बोद आता है में डर लगता है subjectively experienced यह objective नहीं है कि हमको गुसा आएगा तो आपको भी गुसा आएगा तीसरे को भी गुसा आएगा हमको गुसा आएगा आपको खुशी हो सकती है subjective है व्यक्तिनिश्ट है वस्तुनिश्ट नहीं है subjectively experienced a strong feeling usually directed toward a specific object हमको किसी विशेश पर गुसा आती है और दुनिया पर नहीं गुसा आती है and typically accompanied by physiological and behavioral changes in the body और ऐसा नहीं होता है कि हमको सिर्फ emotion हम feel कर रहे हैं और हमारे अंदर शरीर में उसके संगत कोई change नहीं हो रहा है शरीर में change होता है हमारी heart beat बढ़ जाती है हम एकदम दुस्से में थराने कांपने लगते हैं आवाज हमारी दूसरी भर रा जाती है और behavioral changes तो मर्यम वेब्स्टर ने थोड़ा और जादा इसको define किया है कि conscious mental reaction है subjectively experienced है और इसके साथ-साथ accompanied by physiological and behavioral changes in the body हमारे शरीर में भी परिपरतन होते है फिर तीसरी definition कहां से लिगए है एक book है discovering psychology discovering psychology नाम की book में by Don Hockenberry and Sandra E. Hockenberry ने define किया emotion को कैसे is a complex तो conscious यहाँ मिल गया complex यहाँ मिल गया मतब complex और consciousness यह दो तो खास चीज़ें होई गई गई emotion की तो emotion is a complex psychological state that involves three distinct components वो बोल रहे हैं कि यह मन की दशा है emotion जो है और एक complex है जटिल दशा है मन की जिसमें की तीन विशिष्ट घटक इसके होने जरूरी है कौन-कौन से subjective experience हम कुछ अनुभव करेंगे जो हमारा विशेश होगा a physiological response उसके लिए कुछ शरीव response करेगा endive behavior और expressive response शरीव के अंदर कुछ change आएगा और हम behavior में भी उसको express करेंगा ऐसा नहीं है कि हम गुस्से में रहते हैं तो बिल्कुल शान्त रहते हैं हम गुस्से में रहते हैं तो हमारे भाव भंगिमा देखकर सबको समझ में आ जाएगा कि हम गुस्से में है गुस्से का example इसलिए ले रहे हैं कि गुस्सा जो है most common experience है most common emotion है और हम सबको अब गुस्सा दी है next अब हमको यह भी जाड़ना ज़रूरी है कि वो ऐसे emotions control हो रहे हैं वो कौन से रसायन हैं जो सिक्रीट होते हैं gland से और हमारे emotions को control करते हैं बहुत कुछ है बताने के लिए पर बहुत खास से चार लिए हैं मैंने सिर्फ serotonin, dopamine, adrenaline और oxytocin है ना आप search करेंगे और पढ़ेंगे लिखेंगे तो emotions की दुनिया बहुत बड़ी है और हम इस पर ही कितने lecture ले सकते हैं लेकिन चुकि हमारा main concern emotional intelligence से है जो कि education के बच्चे पढ़ते हैं BA education में पढ़ा जाता है BA demand में पढ़ा जाता है और अब तो management के भी students पढ़ रहे हैं और इस वक्त तो covid pandemic का ये जो time चल रहा है और इसने तो हमारी बहुत बहुत फाइदे मिल सकते हैं हमको हमारे workplace पे हमारे life में हमारे relative हमारे relationships में तो कौनसे chemicals हैं serotonin serotonin कैसा chemical है ये important role in regulating our mood इसका बहुत important important role होता है हमारे mood के regulation में और ये एक neurotransmitter है ना यानि neurons इसका लेना देना है फिर dopamine, dopamine का मतलब आपने शायद कभी इसका नाम सुना हो ये it known as the feel good transmitter यानि कि ये ऐसा transmitter है जो अगर secret हो जाए body में तो हम बड़े खुश हो जाते हैं it acts like a reward ये एक inaam की तरह से काम काता है जैसे and the brain releases it when we do the thing we love कि हमने अपनी किसी favorite star की movie देखी हम picnic मनाने गए हम रेस्ट्रेंड में गए हम अज बाहर खाना खा रहे हैं हम किसी बहुत खास से मिलने जा रहे हैं तो ये सारी चीज़े क्या हैं जिनके लिए हम एकदम हम चाहते हैं ये करना तो जब हम वो जो चाहते हैं करना वो एक्टली करते हैं brain इसको release करता है and we are feeling good feel good factor है ना तो जब हम चॉकलेट खाएंगे जब हम बढ़ियां movie देखेंगे तो हम समझ जाएंगे कि हम इसले हो रहे हैं कि dopamine secret हो गया है फिर adrenaline adrenaline को यहाँ पे fight और flight लिखा है कहीं-कहीं fright भी होता है मतलब 3 F से इसका relationship है fight means हम जगड़ा करेंगे बढ़ जगड़ा करेंगे मतलब हम situation से लड़ेंगे flight मतलब चले जाएंगे भाग जाएंगे या fright भी हो सकता है कि हम डर जाएंगे एक situation में तो इसका most common example कि है हो सकता है कि हम माल जीज हमने share को देख लिया तो हम क्या करेंगे जगड़ा तो करेंगे नी share से क्या करें पैंके मटा है हमार जाएंगे तो हम क्या करेंगे भागेंगे या हम इतना भी डर सकते हैं कि हमें कुछ समझी भी नहीं आ रहा है हमारे हाथ पर wines यतम काम करना प्पर कर दिग एकदम बैठे हुए हम भाग भी नहीं रहें फ्लाइट, फाइट और फ्राइट ये तीन और कहीं-कहीं ये दो भी मिलते हैं तो ये क्या है? responsible for our body is fight or flight response मतलब हम भागेंगे, हम लड़ेंगे या भागेंगे इसको तैय करता है adrenal glands, adrenalin नाम भी है तो adrenal grantly से secret होता है whenever brain perceives danger जब हमको कुछ ऐसा लगता है कि कोई ऐसी चीज साप देख लिया हमने बिज़ी कडग गई बहुत तेज या भूपम पा गया या कोई ऐसी चीज जिसे हम घबरा गए, danger की स्थिती है तो ये secret होता है adrenalin और ये हमें बताता है कि situation से हमको क्या करना है situation के सम कैसा हमको संगत reaction देनी है और oxytocin, it is known as the love hormone है ना, ये एक hormone है जो love की condition में secret होता है and it can promote, तो ये क्या-क्या promote करेगा love में trust, विश्वास, empathy and bonding in relationship ठीक है, तो ये चार हमने chemicals के बारे में जाना जो हमारे emotions को control करते है फिर types of emotions आप emotions को पढ़िये तो कहीं मिलता है four basic types, कहीं seven, कहीं eight, कहीं 27, कहीं 30 लेकिन बहुत खास से हमने लिये हैं कौन से? कि in the 20th century Paul Ickman ये psychologist हुए हैं, उन्होंने बताया हमको six basic emotions हैं जो human beings experience करते हैं कौन-कौन से most common देखिये एंगर, प्रोध, सबसे ज़्यादा, फिर fear, दर वैसे ये कम नहीं है, ये hierarchy नहीं है ये च्छे बताया है नोंने एंगर, fear, डर, disgust, अप्मान, happiness, खुशी, sadness, look and surprise आश चरिये ये च्छे emotions हमको बताए हैं Paul Ickman ने कि ये basic emotions हैं human beings experience करते हैं फिर Robert Plutik आपको कहीं कहीं आप, जहां भी emotions को जड़ा सा भी सर्च करिये Google पर कहीं जाएए तो आपको वील of emotions मिल जाता है, इन्होंने एक वील बताईए कि चक्र है emotions का और कैसे बताया है इन्होंने has identified it, उन्होंने आठ बताया है इन्होंने चे बताया है, ये आठ बता रहे हैं कैसे? इन्होंने बताया है कि four pillars चार इन्होंने पिलर लिए हैं जिसमें ये कहा रहे हैं कि opposites हैं polar opposites, दुरूवी हैं यानि एक दुरूफ पे दूसरा एक छोर पे, एक पोल है तो ये इस तरीके के हमको क्लासिफिकेशन मिलते हैं फिर भी हमको ये एक basic बात पता चल गए कि कोद भय, अपमान, खुशी, जगम और आश्चर ये emotions ऐसे हैं जो सब human beings experience करते हैं और इसी पे ये बात मैंने नीचे लिखी है मैंने लिखी, मतलब मैंने कहीं से लिखी, note की है because they are primary evolutionary क्योंकि evolution के समय से ये basic emotions हम लोग experience कर रहे हैं the basic emotions are experienced and displayed much the same way across cultures देखिए हम लोग cultural intelligence की बात कर रहे थे across culture ये emotions सब experience कर रहे हैं human beings अनि ये हैं कि Indians experience कर रहे हैं, Americans महीं कर रहे हैं सब कर रहे हैं उनों नहीं बताया and people are quite accurate at judging the facial expressions of people from different culture इसी लिए इसी भी culture का व्यक्ति को अगर क्रोध में होगा तो हमको पता चल जाएगा वो क्रोध में है क्योंकि ये basic emotions हैं सब ही experience करते हैं और इसको facial, हम इसको judgment इसका facial gesture से कर सकते हैं सही सही, most बहुत हद तक सही फिर theories of emotions बहुत सारी theories भी दी गई हैं emotion के लिए जो most common है वो आप के संग शेयर कर रही हूँ most common ये तीन है कौन-कौन सी? according to the cannon bard theory, james lange theory and skeptical singer या फ्रैक्ट theory cannon bard क्या कह रहे हैं cannon bard कह रहे हैं ये देखें, दो नाम है cannon में होदे अलग हैं bard अलग है, दो मिल गए हैं उसी तरह से james lange का भी है उसी तरह से skeptical singer ये एक नाम नहीं है तो cannon bard theory कह रही है कि the experience of an emotion is accompanied by physiological arousal मतलब हम किसी सम्वेग का अनुभव करते हैं तो उसके साथ साथ कोई ना कोई physiological arousal होता है जैसे sweating, trembling in muscle tension, heartbeat बढ़ जाना मतलब हम अगर भै में हैं तो ऐसा नहीं कि हम भै में हैं और हमारे चेहरे पर कोई expression नहीं है हम भै में हैं तो पसीने छूट जाएंगे हमारे हम एकदम थर-थर कांप में ही लगेंगे हमारे एकदम muscle वसल tension आ जाएगी उसमें या हम बहुत घबराएं तो नहीं हाट भी बढ़ जाएगी है ना तो यह है यह कह रहे हैं कि emotion जो है वो physiological arousal के संग होता है, simultaneous होता है असान है, कोई दिक्कत नहीं James Lange क्या कह रहे हैं इन्होंने थोड़ा सा उसमें प्रचला दिया यह कह रहे हैं कि यह कह रहे हैं कि यह जो physiological arousal होता है उसकी वजह से हम emotion experience करते हैं यह कह रहे हैं साथ-साथ और यह बोल रहे हैं नहीं physiological arousal पहले है और उसकी वजह से हम emotions experience करते हैं देखिए आगे क्या कह रहा है People have a physiological response to environmental stimuli हमको environment नहीं stimuli दिया हमको साप दिख दिया हम डर गए and their interpretation of that physical response then results in an emotional experience और चुकि हम डर गए हैं इसलिए हमारी heart beat बढ़ गई है तब हमको पता चल रहे हैं कि हम डर हैं है ना हमने साप देखा हमारी heart beat बढ़ गई और उसको हमने कौन सा emotion से जोड़ दिया fears हमको कोई बहुत हमारा संदीरा व्यक्ती मिल गया हम खुश हो गया हमको मतलब एकदम हम एकदम आखें हमारी चमक उठी तो हमको ने कौन सा emotion उसको नाम दे दिया खुशी का ये थोड़ा सा इन्होंने बदला है और scatter singer ने क्या किया इन्होंने physiological arousal के साथ-साथ ये ले लिया है क्या cognitive appraisal इन्होंने का नहीं नहीं तिर physiological arousal से बात नहीं बने कुछ नहीं कुछ हमारे cognition या नी दिमाग में भी चल रहा है emotion हम experience करते हैं कैसे बोल रहा है ये कि the experience of emotion is determined by the intensity of the arousal पहरी बात तो कि तीवरता पनेर बर करता है कि किस तीवरता के संग हम वो arousal experience करते हैं and the cognitive appraisal of the situation और आपका दिमाग क्या नाम दे रहा है उस arousal को that determines what the emotion will be ये सुनिश्चित करेगा कि किस प्रकार का emotion या संवेग आप experience कर रहे हैं कि इसको आप इस चीछ से भी समझ सकते हैं कि जब इसमें मैंने कहा लिका है cognitive revolution in psychology यानि कि जब मनो विज्यान में cognitive revolution आया हार जीश के लिए हम cognitive cognition का सहरा लेने लगे 1960 के दोरान अब ये स्कैक्टर सिंगर थेरी आई है यानि कि उन्हें physiology को छोड़ाने ही cognition को भी दे लिया साथ अब functions of emotions असान है क्या है functions of emotions intra-personal यानि व्यक्ति के भीतर interpersonal व्यक्तियों के बीच में और social and cultural मतलब सामाजिक और आंस्कृतिक intra-personal क्या है वो role that emotions play within each of us हम आज हमको कुछ अच्छा नहीं लग रहा है ये most common है national emotion है कि आज अच्छा नहीं लग रहा है समझ में नहीं आता है किसलिए अच्छा नहीं लग रहा है किसी दूसरे से उसका कोई concern नहीं होता है हमको समझ ही नहीं आता है cultural norms है हम उनको फिल-फिल करना है वो role that emotions play in the maintenance of social role कि हमको social role को maintain करने के लिए जो emotions आ रहे हैं बैसे कैसे जिसे माली जी हम किसी के उसमें गए है न राद में गए है तो हमको social role क्या है कि हमको sadness का experience, sadness का emotion अब हम आ रहे हैं उसकड़ी से उसकड़ी को जोड़ रहे हैं emotions से emotional intelligence को जोड़ने की बेला आ गई जा कह रहे हैं कि role of emotions and emotional intelligence यानि सामवीगी गुद्धी में emotions का क्या रोल है emotional intelligence allows us to understand and manage our emotions in order to self-motivate and to create positive social interactions, it's the first step in realizing our true potential, मतलब यह जो emotional intelligence है वो हमको यह अनुमती देता है या वो हमको इस काबिल बनाता है कि हम understand यानि समझ सकें and manage यानि manage कर सकें, नियंतरित कर सकें our emotions, अपने emotions को किसली है in order to self-motivate या कि हम अपने आपको motivate कर सकें and create positive social interactions और सामाजिक जो हमारे अताना बना है उसके संग हम positively react करें तो इससे क्या होगा it's the first step in realizing our true potential, जो हमारा true potential है वो निकल कर आएगा क्यों क्यों कि हम work place पे survive नहीं कर पाते हमारा spouse के adjustment नहीं है, हमारा बच्चों के संग adjustment नहीं है, in-laws के संग adjustment नहीं है, हमारा bosses के संग adjustment नहीं है, तो इसका मतलब हम कहीं न कहीं emotional intelligence को lack कर रहे हैं, हमको अपने emotions पे manage और understand उसको नहीं कर पा रहे हैं, जिससे कि हमारा जो social interaction है वो positive हो सके, और यह सब नहीं होता है, इसलिए हम अपने true potential को नहीं realize कर पाते हैं, नहीं achieve कर पाते हैं, फिर emotional intelligence is a useful skill to prevent making decisions based on emotional biases, मतलब emotionally हम bias होके कोई decision न ले ले, इसके लिए emotional intelligence जरूरी है, और last but not the least, individuals with higher levels of emotional intelligence are less likely to succumb to the negative impacts of stressors, while they are they can effectively help those individuals who have to deal with negative emotions, मतलब कि जो, जिनके पास high EQ है, वो जो हमको सबके जिन्दगी में stress है, stressors है, तो उनके impact कम पढ़ते हैं उन पर, और वो उनको भी मदद कर सकते हैं, जो negative emotions को जहेल रहे हैं, positive अपने reactions से, ठीक है, तो यह बहुत, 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 बहुत interesting topic लगते हैं मुझको, और बहुत मज़ा भी आती हैं इसको पढ़ने में, जैसे लगता है पढ़नी रहे हैं, बस ऐसे कुछ अथा सा feel good type का आता है, मतलब dopamine सिक्रीट हो जाता है, emotional intelligence जब पढ़ते हैं, ठीक, तो emotional intelligence के लिए background बना दिया है मैंने, अब next video में हम emotional intelligence को शुरू करेंगे, okay I hope that you are now aware with your emotions, okay ब्लाद